इस्टे विद इस वीडियो टिल एंड आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप आसानी से अपने घर के गमलों में कैंग कॉंग या वाटर स्पाइनाइज को लगा सकते हैं और इससे आप 14 दिनों के अंदर ही सब्जियां भी प्राप कर सकते हैं आप इस वीडियो को सभी शोशल मीडिया पर जरूर शेर कीजिए कैंग कॉंग या वाटर स्पाइनेज को घर के गमलों में लगाना बहुत ही आसान है आप कैंग कॉंग या वाटर स्पाइनेज की एक कटिंग लीजिए और फिर उसको किसी दूसरे गमले में ऐसे ही गाड़ दीजिए जैसे कि आप अभी अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं इसी तरीके से आप कई कंटेनर में कैंग कॉंग या वाटर स्पैनेज की कटिंग को ऐसे गाड़ के लगा सकते हैं और ध्यान आपको यह रखना है कि जब आप इसका कंटेनर लें तो इसमें कोई होल नहीं होना चाहिए और इसको ट्रांसफर करने के बाद या इंप्लैंट करने के बाद आप इस कंटेनर में पानी भर दीजिए और इसमें जो सोईल मिक्स यूज करेंगे वो आप कोई सी भी हो सकती है और उसमें आप मिट्टी ले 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 जिए थुड़ा सा कंपोस्ट आइट कर ले जिए और क्यांक या वाटर स्पाइज लगाया था वह अब पूरी तरीके से गुरो हो चुका है और वितिन टूबीक्स यह हार्वेस के लिए तयार है आप चाहे तो आप इसको तोड़के इस्तिवाल भी कर सकते हैं तो इस तरीके से कन्कॉंग या वाटर स्पाइज को घर के लिए बहुत ही आसान है। आप भी चाहें तो बड़ी आसामी से अपने घर में इसको लगा सकते हैं। इस वीडियो को अन्य लोगों सो शेर ज़रूर कीजियेगा ताकि वह भी जल्दी ही इसको लगाएं और इससे जल्दी से आरवख ले सकते हैं। आशा करता हूँ कि इस वीडियो में दी गई जनकारिय आपको पसंद आई होगी, फिर मिलते हैं किसी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपने घर में गार्डिंग का आनन लेते रहिए. झाल जाँ में गई बuisे कि उती हमार्डिंग में。